नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? एक बार पुनः आपका DHARIKA CAREER INSTITUTE की ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। मैं मनोज भालोठिया आज आपके लिए लेके आया हूँ अग्निवीर Army-GD से संबंधित अपनी चौथी सीरीज। आज हम इस पर चर्चा करने वाले हैं। मैं आपके लिए आज चौथी क्लास लेके आया हूँ लाइव, जिसमें अपन आर्मी में आए हुए पुराने प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। देखिए, पहला प्रश्न, आपने कहा एक नाव धारा के, एक नाव धारा के अनुकूल की वार्तालाप कर रहे थे आप, एक धारा के अनुकूल की वार्तालाप कर रहे थे। जब भी कोई धारा अनुकूल चलती है, कोई नाव धारा के अनुकूल चलती है, तो अगर नाव की चाल अगर मैं एक्स मानता हूं और अगर धारा की चाल वाई मानता हूं, तो अनुकूल में ये क्या हो जाएगी, एक्स प्लस वाई। इसका मतलब ये हुआ कि आपने कहा अनुकूल में, आपने कहा अनुकूल में, अनुकूल में उसकी चाल जो है, हम बात करेंगे किसकी चाल की। आपने कहा 9 किलोमीटर की दूरी को तय करने में 2 घंटे का समय लेती है, अर्थात एक नाव धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल 9 किलोमीटर की दूरी को 2 घंटे में तय करती है। इसका मतलब उसकी चाल हो जाएगी नौ बटे दो। इसका मतलब हो जाएगी, इसको काटेंगे तो कितनी, 4.5 किलोमीटर पर आवर। आपने बोला और धारा के प्रतिकूल, जब आप धारा के प्रतिकूल की बात करोगे तो प्रतिकूल में चाल हो जाएगी एक्स माइनस वाई। एक्स मतलब नाव की चाल, वाई मतलब धारा की चाल। आपने बोला प्रतिकूल में, आपने बोला क्या, प्रतिकूल, धारा के प्रतिकूल आप बात कर रहे हो। समान दूरी, समान दूरी मतलब पहले दूरी कितनी थी 9, तो अब भी दूरी कितनी 9, समान दूरी मतलब 9 किलोमीटर, और कितने समय में, 6 घंटे में तय करती, तो बट्टा कौन है 6। जब मैं इसको डिवाइड करूंगा, जब मैं इसको डिवाइड करूंगा 3 से तो 2 आ गया और 3 से डिवाइड किया तो कितना 3, जब मैंने भाग दिया तो आ गया 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा। आपने बोला ये उसके अनुकूल दिशा में चाल है नाव की और ये प्रतिकूल दिशा में चाल है। अब हमें ये कहा जाता है कि अगर नाव की पूछी जाए तो धारा के अनुकूल और धारा के प्रतिकूल दोनों चालों को आप जोड़ लीजिए और 2 से डिवाइड कर दीजिए। आपने कहा कि सर नाव की चाहिए, तो आप क्या करोगे, इस 4.5 और 1.5 दोनों को जोड़कर किससे डिवाइड करेंगे, 2 से, 5 और 1 6 बटे कौन 2, मतलब कितनी 3 किलोमीटर पर ओवर आपकी किसकी चाल होगी, नाव की। लेकिन इसने क्या कहा, नाव एवं धारा की गति। देखो नाव की गति और धारा की गति दोनों बताइए, तो नाव की गति आ गई 3 किलोमीटर पर ओवर जो सभी विकल्प में थी। धारा की जब पूछे, जब धारा की गति पूछे तो उसके अंदर क्या करना है, अनुकूल दिशा में जो दूरी है, अनुकूल दिशा में जो दूरी है उसको और प्रतिकूल दिशा में जो आपकी चाल है, देखो अनुकूल दिशा में जो चाल है उसको और प्रतिकूल दिशा में जो चाल है उन दोनों को क्या करते हैं, घटाते हैं। तो 4.5 माइनस 1.5 बटे कौन 2, जब घटाया तो कितना 3 बटे दो, और जब मैंने भाग दिया तो आ गई 1.5 किलोमीटर पर आवर, जो आपके विकल्प नंबर है 2 में है। ओ, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बी।
तीन किलोमीटर प्रति घंटा नाव की गति और एक दशमलव पांच किलोमीटर प्रति घंटा धारा की गति। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। बिल्कुल देखिए, आपने कहा कि 1500 प्लस 600, तो देखो यहां पर प्लस भी लगाए, संबंध कारक भी लगाए, तो मैं एक छोटी सी चर्चा करता हूं बोर्ड मास पर। बोर्ड मास, बोर्ड मास पर करता हूं। सबसे पहले बी से बनता है ब्रैकेट, जिसको आप लोग क्या बोलते हो, कोष्टक बोलते हैं। और कोष्टक भी हमारे पास लाइन रेखा बंधनी, छोटा कोष्टक, मझला कोष्टक और ये होता है बड़ा कोष्टक। सबसे पहले हम किसको हल करते हैं, कोष्टक को हल करते हैं। और कोष्टक में सबसे पहले रेखा बंधनी, फिर छोटा कोष्टक, फिर मझला और उसके बाद बड़े कोष्टक को। ओ से बनता है ऑफ, ऑफ का मतलब होता है संबंध कारक, ऑफ का मतलब होता है संबंध कारक, का, के, की, से, ये वाले। और डी से बनता है डिवाइड मतलब कौन, भाग। एम से बनता है मल्टीप्लाई मतलब कौन है, गुणा। और एस से, एड, ए से बनता है एडिशन, एडिशन का मतलब जोड़। और आपका एस से बनता है सबट्रैक्ट मतलब कौन, बाकी, या इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, घटाना बोलते हैं। आपका सबसे पहले कोष्टक दे रखा तो आप इन दोनों को जोड़िए, इन दोनों को जोड़ा तो बन गए कितने, 2100। ओ का का मतलब हो गया संबंध कारक गुणा, परसेंट में था 30 और परसेंट हटाएंगे तो बटा कौन है 100। दो जीरो से आप दो जीरो कैंसिल कर दीजिए, दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, और ये हो गया इक्कीस तिरसठ, कितना छह सौ तीस, जो आपके विकल्प नंबर डी में है। DHARIKA CAREER INSTITUTE की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है, आप सभी को नमस्कार। आप हमारे साथ जुड़े इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। यदि आपको क्लास पसंद आ रही है तो आप अपने दोस्तों के साथ, जिन बच्चों के साथ शेयर कीजिए जो अग्नि Army GD की तैयारी कर रहे हैं। देखिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक त्रिभुज का परिमाप, और याद रखना त्रिभुज का परिमाप होता है त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग। त्रिभुज का परिमाप होता है त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग। आपने भुजाओं का अनुपात बताया 12 अनुपात 13 अनुपात 25 है। इसका मतलब अगर पहली भुजा 12 है तो दूसरी भुजा 13 है और तीसरी भुजा 15 है। इन सभी का योग, इन सभी का योग, क्योंकि त्रिभुज का परिमाप होता है A plus B plus C, तीनों भुजाओं का योग होता है, तीनों भुजाओं का। जैसे आपने ये त्रिभुज बनाया, ये अगर ए बी और सी है तो ए के सामने वाली भुजा को स्मॉल ए द्वारा व्यक्त करते हैं, बी के सामने वाली भुजा को स्मॉल बी द्वारा और सी के सामने वाली भुजा को स्मॉल सी द्वारा व्यक्त किया जाता है। अब ध्यान देने वाली बात थी, अगर पहली 12 13 और ये अगर 15 है तो इन दोनों का योग हो गया 25, 25 और 5 30, 30 और 10 कितनी 40 यूनिट। कितनी उनका, उनका परिमाप बनना चाहिए 40 यूनिट, जबकि आप परिमाप बता रहे हो, आप परिमाप बता रहे हो कितना 600 मीटर। इसका मतलब एक यूनिट हो गई जीरो काटी तो एक यूनिट हो गई कितने की 15 मीटर की। इसने कहा लंबी, सबसे लंबी भुजा, जिसका अनुपात बड़ा होता है वो बड़ी भुजा होती है, जिसका अनुपात सबसे छोटा होता है सबसे छोटी भुजा होती है। सबसे बड़ी भुजा 15 है, 15 को 15 से गुणा करेंगे तो 15 15 कितना हो जाएगा 225। तो बड़ी भुजा का माप कितना होगा 225 होगा।
ऑप्शन नंबर डी में। चलिए अगली क्लास की बात करते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं। आपने बोला एक व्यक्ति 320 आमों को 400 आमों के क्रय मूल्य पर बेचता है। इसका मतलब एक आदमी 400 आमों की जो कीमत है, लागत है, कोस्ट है, उस कोस्ट पर 320 आम बेचता है। इसका मतलब हुआ कि 400 आमों का लागत मूल्य, क्रय मूल्य या कॉस्ट प्राइस जो है वो ही कॉस्ट प्राइस 320 आमों की 320 आमों को बेचने पर प्राप्त हो जाती है। इसका मतलब बराबर आपका 320 की सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य या बिक्री मूल्य के बराबर है। कैंसिल करते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल कर दी, आठ से काटा तो आठ चौक बत्तीस, आठ से काटा तो कितना पांच, क्रय मूल्य कितना हो गया चार। अगर क्रय मूल्य चार है तो विक्रय मूल्य कितना हो गया पांच। अब ध्यान देने वाली बात थी, चार में जोड़ा तब पांच आया या चार में घटाया तब पांच आया। अगर आप जोड़ते हो लागत में क्रय मूल्य में, इसका मतलब लाभ होता है, और अगर घटाकर बेचते हो बेचते हो तो इसका मतलब आपको हानि होती है। आपने चार में जोड़ा है और जोड़ने का मतलब क्या होता है, लाभ होता है। जबकि ये हमें खुद कह रहा है कि लाभ परसेंट बताइए, तो कितना जोड़ा आपने, एक जोड़ा परसेंटेज में चाहिए, किसमें चाहिए, परसेंटेज में चाहिए, और परसेंटेज में ये कितना होता है, सौ परसेंट होता है। तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी, एक्स, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, चार से डिवाइड किया तो कितनी बार गया पच्चीस, चार एकम चार और पच्चीस का सौ, एक्स बराबर आ गया पच्चीस एकम में पच्चीस परसेंट, आपका आंसर आ जाएगा कितना, बी ऑप्शन पच्चीस परसेंट, उसको क्या होगा, लाभ होगा। यदि आप इन पेपरों के साथ अगर आप टॉपिक वाइज हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो डीसीआई श्रीमाधोपुर, डीसीआई ये देखो बीच में लोगो लगा हुआ है, इस तरीके से डीसीआई श्रीमाधोपुर के नाम से एस एक ऐप है, उस ऐप पर आपको टॉपिक वाइज मैथ कंप्लीट पढ़ाई गई है मेरे द्वारा। बिल्कुल देखिए आपने कहा एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणा, तो देखिए एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणा क्या होता है, अगर आप यहां पर गौर करते हैं, अगर परिमेय संख्या में देखो जीरो किसमें आती है, परिमेय संख्या में आती है, जीरो किसमें आती है, परिमेय संख्या में आती है। अगर ये जीरो नहीं होती तो उसके बाद हमारे पास दो उत्तर आ सकते थे कि अगर आप परिमेय को जीरो से गुणा करोगे तो आपके पास अगर जीरो परिमेय नहीं होती तो आपका आंसर आता अपरिमेय, और अगर जीरो परिमेय होती तो ये आता फिर आपके पास कौन, परिमेय। अब मैं एक काम करता हूं, इसका सीधा सा अपन बात करते हैं। जब भी कभी आपको यह कह दिया जाए कि एक परिमेय संख्या को और एक अपरिमेय संख्या को गुणा किया जाए गुणनफल, तो उनका गुणनफल कभी परिमेय संख्या होगा और कभी अपरिमेय संख्या होगा। तो आपका आंसर आएगा कभी हमेशा पूर्णांक नहीं होगा, हमेशा अपरिमेय संख्या नहीं होगा, हमेशा परिमेय संख्या नहीं होगा, कभी तो होगा क्या परिमेय और कभी होगा अपरिमेय, निश्चित नहीं था। बिल्कुल देखिए आगे चलते हैं।
आपने बोला ए आर आई एस ई के अक्षरों को कितने विभिन्न तरीकों से व्यवस्थित किया जा सकता है, तो इसके लिए आएगा आपके पास कितने अक्षर हैं इस शब्द में, आपने बोला सर पांच हैं, तो आपके पास आएगा पांच का फैक्टोरियल। पांच का फैक्टोरियल मतलब पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। जब आप इनको गुणा करेंगे तो पांच चौके बीस, बीस तिया साठ और साठ का डबल कितना एक सौ बीस। आपका आंसर कौन होगा, एक सौ बीस होगा। आप इस शब्द को, आप इस शब्द को 120 तरीकों से अलग-अलग रख सकते हो, कभी ए आगे, कभी आपका आर आगे, कभी आई, कभी एस, कभी ई। आप इसको कम से कम आप इसको कितनी बार लिख सकते हो, 120 बार लिख सकते हो, 120 तरीकों से लिख सकते हो इन पांचों अक्षरों को। चलो आगे चलते हैं। अगले प्रश्न की बात करें तो आपको दिया गया कि एक हजार पांच सौ नवासी मिलीग्राम को ग्राम में बदलिए। अब पहला काम आता है एक ग्राम बराबर, एक ग्राम बराबर एक हजार मिलीग्राम होते हैं, एक हजार मिलीग्राम होते हैं, एक हजार मिलीग्राम होते हैं। आप मिलीग्राम को किसमें बदलना चाहते हैं, तो आप यहां पर करेंगे एक ग्राम बराबर एक हजार मिलीग्राम, मिलीग्राम। आप यहां पर लिखोगे पंद्रह सौ नवासी मिलीग्राम और यहां पर आप लिखोगे अक्स ग्राम। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आ जाएगा एक्स बराबर एक दशमलव पांच आठ नौ, क्योंकि आप इसका भागे दोगे तो ये आएगा आपके पास आंसर। तो आपका दे रखा है विकल्प नंबर दो में एक दशमलव पांच आठ नौ ग्राम आपका आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक घटना नहीं घटित हुई, मतलब एक घटना घटित ही नहीं हुई। अगले ने साफ शब्दों में कहा कि वो घटना घटित ही नहीं हुई, इसका मतलब हमारे पास क्या थी, वो घटना जीरो पॉसिबल थी। आप उसकी प्रायिकता चाहते हैं, जब वो घटी नहीं, जीरो पर है खुद ही, तो इसका मतलब उसकी प्रायिकता क्या होगी, जीरो। और अगर यहां पर नहीं शब्द हट जाता, एक घटना घटी, इसका मतलब उसकी प्रायिकता कितनी हो जाती, एक हो जाती। जब कोई घटना घटित ही नहीं हुई, जब कोई इवेंट हुआ ही नहीं, तो आपके पास क्या होगा, जीरो प्रायिकता। और अगर कोई घटना घटित होगी, इसका मतलब उसकी प्रायिकता कितनी, एक। आइए चलो अगले पर चलते हैं। एक बल्लेबाज, एक बल्लेबाज, एक बल्लेबाज अपनी बारह पारी, बारहवीं पारी में तिरसठ रन बनाता है। अब देखिए आपने बोला बारहवीं पारी में वो बंदा कौन सी पारी में, बारहवीं पारी में कितने रन बनाता है, तिरसठ रन बनाता है, जिससे उसके औसत रनों में दो रन की वृद्धि हो जाती है, दो रन की वृद्धि हो जाती है। अब ध्यान देने वाली बात थी, ये दो रन की जो वृद्धि हो रही है किसके कारण हो रही है? बारहवीं पारी के कारण हो रही है। इसका मतलब ये हुआ कि औसत का मतलब हर पारी में दो दो रन बढ़ गए, तो बारह पारियों में कितने रन हुए? तो बारह से को दो से गुणा करेंगे तो उसकी टोटल वृद्धि जो थी बाई बारह दूनी चौबीस रनों की क्या हुई थी? वृद्धि हुई थी। ये चौबीस रन तो उसके क्या थे? वर्दी के थे। चौबीस रन तो क्या थे? वर्दी के थे। तो ये पूछना चाहता है ग्यारहवीं पारी का आएगा तो उसमें तिरसठ माइनस कौन है? चौबीस। इसका मतलब उसका पहले एवरेज क्या था? उनचालीस था। ग्यारहवीं पारी में एवरेज उनचालीस था। बारहवीं पारी के बाद औसत, तो बारहवीं पारी के बाद औसत दो बढ़ गया, तो आपका अब बारहवीं पारी के बाद औसत कितना हो जाएगा? इकतालीस हो जाएगा। एक तरीका तो ये था। अगर मैं इस तरीके से नहीं करता तो फिर क्या करता? फिर आप इसको गणित के मेथड से यूज करते और गणित के मेथड से यूज करते तो आप इसको इस तरीके से कर देते। देखिए मैं लिख रहा हूं यहां पर, आप लिखते हैं कि 11 पारियों का एवरेज उसका अक्स था, इसका मतलब टोटल रन बने 11 एक्स। 11 एक्स रनों में बारहवीं पारी खेलने के लिए आता है, इसका मतलब पारी हो गई कितनी? 12, और उनका टोटल बन गया, आपका एवरेज दो बढ़ गया। तो पहले एवरेज क्या था? एक्स, अब एवरेज हो गया एक्स प्लस दो, और आपके रन थे 11 एक्स पहले, और आपने बारहवीं पारी में कितने बना लिए? तिरसठ, तो इसमें क्या हो जाएगा? प्लस कौन है? तिरसठ। जब मैं इनको गुणा करूंगा तो बन जाएगा बारह एक्स और प्लस बारह दूनी चौबीस बराबर कितने? ग्यारह एक्स और प्लस कौन है? तिरसठ। जब मैं चौबीस का ट्रांसफर करूंगा तो माइनस के कितने? चौबीस, ग्यारह का ट्रांसफर करूंगा तो माइनस के कितने? ग्यारह एक्स। मतलब मेरे पास बचा कौन? एक्स, और बराबर कितना? उनचालीस। अक्स का मतलब, अक्स का मतलब आप बता रहे हो, अक्स का मतलब आप बता रहे हो ग्यारहवीं पारी का औसत कितना? उनचालीस, और बारहवीं पारी में क्या हो गया? उनचालीस प्लस दो, इसका मतलब इस बारहवीं पारी का जो एवरेज है वो कितना हो जाएगा? इकतालीस, जो आपके ऑप्शन नंबर है ए में है। ये गणित के मेथड से और ये डायरेक्ट कहने का मतलब जो दो रनों की वृद्धि हुई है हर पारी में, देखो आप एवरेज बता रहे हो, औसत में बता रहे हो, औसत का मतलब होता है प्रत्येक पारी में दो दो रन बढ़ गए। वो बंदा कितनी पारी खेल चुका है? बारह पारी खेल चुका है, इसका मतलब आपके रन बढ़ गए बारह दूनी चौबीस। आप तिरसठ में से चौबीस निकाल लो, इसका मतलब ग्यारहवीं पारी में उसका एवरेज था कितना? उनचालीस, और जो ही आपने बारहवीं पारी की बात की तो उनचालीस में कितने रन बढ़ गए? दो बढ़ गए, तो उनचालीस प्लस दो कितना हो जाएगा? इकतालीस, जो हमारा आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न पे बात करते हैं। आपने बोला कि दी गई श्रृंखला में अगली संख्या बताइए, तो देखो यहां पर आपके इकतीस, फिर सात, फिर पच्चीस, फिर तेरह, फिर उन्नीस, फिर आपके पास उन्नीस और फिर आपके पास तेरह आ रहा है। तो आपको लग रहा है दोहरी श्रृंखला है। देखिए ध्यान दीजिए, इकतीस में से छह निकाले पच्चीस, पच्चीस में से छह निकाले उन्नीस और उन्नीस में से छह निकाले कितने? तेरह। यही काम ये बंदा, यही काम ये बंदा कहां कर रहे हैं, आप गौर कीजिए, यही काम ये बंदा कर रहा है सात और छह तेरह, तेरह और छह तेरह और छह, उन्नीस उन्नीस और छह, उन्नीस और छह कितना हो जाएगा? पच्चीस। तो इस खाली स्थान पर, इस खाली स्थान पर कौन आएगा? पच्चीस। आपका आंसर कौन होगा? ये होगा। ध्यान दीजिए, मतलब सात प्लस छह, अगला पद तेरह, जब तेरह में छह जोड़े तो तेरह छह कितने? उन्नीस, और जब उन्नीस में मैंने छह जोड़े तो उन्नीस और छह कितने? पच्चीस। आपका आंसर कौन होगा? सी ऑप्शन होगा। ये दोहरी श्रृंखला थी, मतलब दो सीरीज को इसने मिला दिया था, दो सीरीज को इसने मिला दिया था। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपने बोला एक बहुभुज के चौवालीस विकीर्ण है। अब पहली बात यह आती है कि किसी बहुभुज के विकीर्णों की संख्या अगर आपको बतानी हो, विकीर्णों की संख्या अगर बतानी हो, विकीर्णों की संख्या बतानी हो, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, मैं एक सीधा सा बता रहा हूँ। बहुभुज अगर आप बात कर रहे हो, यहाँ पर मैं एक छोटा सा एक लाइन और जोड़ देता हूँ इसमें, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एन भुजाओं, एन भुजाओं वाले, एन भुजाओं वाले बहुभुज, एन भुजाओं वाले बहुभुज, एन भुजाओं वाले बहुभुज में विकीर्णों की संख्या अगर पूछी जाए तो जितनी भुजाएँ होती हैं, जितनी भुजाएँ होती हैं उस भुजाओं में से क्या कर लीजिए, तीन कम कर लीजिए और उसको क्या कर दीजिए, n into n minus three upon कौन, दो, आपका टू। अब देखिए यहाँ पर ध्यान देने वाले, ये तीन माइनस क्यों होता है, क्योंकि जो उसके आसन शीर्ष होते हैं उन पर वो विकीर्ण नहीं बना सकता। आपने कहा चौवालीस विकीर्ण, भुजाओं की संख्या बताइए, भुजाओं की संख्या बताइए, तो देखो यहाँ पर आप इसमें से एक पहला ऑप्शन उठाएँगे तो ये हो जाएगा बारह, और बारह में से तीन कम कितने, नौ बटे कौन है, दो। अगर आप दूसरा उठाते हैं तो आपका हो जाएगा, देखो यहाँ काटेंगे कितना, छह, नौ छह चौवन, आप बता रहे हो कितने, चौवालीस, ये बता रहा है आपके नहीं होगा। आपने कहा तेरह, तेरह गुणा तीन कम मतलब दस बटे कौन दो, काटेंगे तो कितना पांच, तेरह पंजे कितने पैंसठ, नहीं ये भी नहीं होगा। आपने कहा ग्यारह, ग्यारह उठाया तो ग्यारह में से तीन कम किए कितने, आठ बटे कौन दो, और काटा तो कितना ग्यारह चौके चौवालीस। ये तो था विकल्प, इसका मतलब आंसर कौन आएगा, ग्यारह आएगा। अगर सर मैं इसको इस तरीके से नहीं करता और इसको अगर मैं यूँ करता, आपके गणित के मेथड से पूरे से हल करता, देखो ये विकल्प से था, आप इसको आराम से कर सकते थे। अब देखिए अगर ये यूँ नहीं होता तो आपके पास फिर किस तरीके से होता। मैं इनको गुणा कर रहा हूं, मैं इनको गुणा कर रहा हूं, इनको गुणा कर रहा हूं, ये आपने फॉर्मूला बताया है, ठीक है। तो यहां पर मैं इनको गुणा कर रहा हूं, देखिए आप इसको यूँ लिखते हैं n square minus three n upon two और बराबर कौन चौवालीस, इसका ट्रांसफर करता तो गुणा में कौन दो। अगर मैं यहाँ वार्तालाप करता आपकी, यहाँ वार्तालाप करता, यहाँ वार्तालाप करता तो ये हो जाता एन स्क्वायर माइनस कौन थ्री एन, और ये हो जाता इधर लाते तो माइनस का, लेफ्ट साइड में लाते तो माइनस का अट्ठासी और बराबर कौन है जीरो।
आपको गुणा करने पर अट्ठासी, देखो बाह्य पदों का गुणनफल और घटाने पर क्या बचना चाहिए? तीन। तो एक टुकड़ा होगा माइनस का ग्यारह और एक टुकड़ा होगा प्लस का कौन है? आठ। एक टुकड़ा होगा माइनस का ग्यारह और एक टुकड़ा होगा प्लस का आठ। अगर आप अक्ष का मान निकाल रहे हो तो इसका देखो ये टुकड़ों की बात हो रही है, टुकड़े कौन से पद के टुकड़े की बात कर रहे हो आप? आपने जो टुकड़े किए हैं वो इस थ्री माइनस तीन का किया है, इसका मतलब एक टुकड़ा आपका माइनस का ग्यारह और एक टुकड़ा आपका प्लस का आठ। अब देखिए ट्रांसफर करेंगे तो माइनस वाला किसका हो जाएगा? प्लस का ग्यारह और एन स्क्वायर का बटा एक बटा में आ जाएगा, तो उसके टुकड़े कितने हो जाएंगे? ग्यारह। इसका मतलब ये आंसर कौन होगा? ग्यारह। और सर आठ क्यों छोड़ दिया? ये जो ही आठ का ट्रांसफर करोगे तो माइनस का आठ होगा, और कभी भी विकीर्णों की संख्या, भुजाओं की संख्या माइनस में ऋणात्मक नहीं होती है, इसलिए मैंने इसको क्या कर दिया? हटा दिया। चलो आपका आंसर कौन आएगा? ग्यारह, या फिर आप विकल्प से इसको गुणा कर सकते हो। ये फॉर्मूला जरूर आपको याद रखना है। एन भुजाओं वाले बहुभुज में विकीर्णों की जो संख्या होती है, विकीर्णों की जो संख्या होती है वो क्या होती है? N into N minus three बटे कौन? दो। चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपने कहा दो संख्याओं का अंतर, मतलब दो संख्याएं, एक अक्ष और एक वाई, दोनों के बीच का जो अंतर है वो कितना? दो। उनके वर्गों का अंतर, वर्ग मतलब स्क्वायर की बात कर रहे हैं, x square minus Y square का जो अंतर है वो कितना है आपका? अट्ठाईस है। संख्याओं का योग बताइए, अर्थात आपको बताना है एक्स प्लस वाई का मान आपको बताना था। ये एक फॉर्मूला बनता है गणित में, जब आप लिख रहे हो x square minus Y square, तो मैं इसका विस्तारित रूप लिख सकता हूं एक्स प्लस वाई इंटू कौन है? एक्स माइनस वाई और बराबर कौन है? अट्ठाईस। एक्स माइनस वाई का मान आपके पास है, एक्स माइनस वाई का मान आपके पास है, तो मैं इसको लिख सकता हूं एक्स प्लस वाई और यहां लिख सकता हूं गुणा में कौन? दो और बराबर कौन? अट्ठाईस। जब दो का भाग दिया तो एक्स प्लस वाई का मान कितना हो गया? चौदह, जो आपके कौन से विकल्प में? तीन नंबर विकल्प में है। बिल्कुल। आप सभी को नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। यदि आपको क्लास अच्छी लग रही है तो आप अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर कीजिए। देखिए अगला था श्रृंखला में अगली संख्या बताइए, ये था देखो यहां पर पांच, पांच के बाद पच्चीस, उसके बाद एक सौ पच्चीस था। तो देखो एक छोटा सा काम करते हैं, ये था इस पांच को पांच से गुणा किया पच्चीस आ गया, और जब पच्चीस को पांच से गुणा किया एक सौ पच्चीस आ गया, और जब एक सौ पच्चीस को पांच से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा छह सौ पच्चीस। आपका अगला पद कौन होगा? छह सौ पच्चीस, जो आपके विकल्प नंबर ए में मौजूद है। चलिए अगली क्लास, अगले प्रश्न पे बात करते हैं।
देखो ए और बी एक काम को क्रमशः 10 और 15 दिन में करते हैं। मैंने आपको समय काम जब भी पढ़ा है, मैंने लिखा सबसे पहले आप ए, जिस व्यक्ति की आप वार्तालाप कर रहे हो उसका नाम लिख दो, उसके बाद आप दूसरे व्यक्ति बी की बात कर रहे हो। सबसे पहले मैंने आपको यहां बताया था आप समय नोट कर लो, उनके द्वारा लिया गया समय मतलब कंप्लीट काम करने में वो कितना समय लेते हैं। आपने बोला ए 10 दिन में कंप्लीट करता है और बी 15 दिन में पूरा करता है, तो ए के सामने पंद्रह, ओ सॉरी, ए के सामने, ए के सामने आप 10 लिख दो और बी के सामने आप 15 लिख दो। लघुत्तम लेते हैं, दोनों का लघुत्तम कितना आ जाएगा 30, डिवाइड करो, ये जो 30 आया ये आपका था कंप्लीट वर्क, आपका कंप्लीट काम। 10 से डिवाइड करेंगे तो इनकी कार्य क्षमता या एफिशिएंसी जो आएगी, इनकी एफिशिएंसी कार्य क्षमता दक्षता जो आएगी वो कितनी आएगी। तो जब आपने 10 से डिवाइड किया, देखो काम को समय से डिवाइड, मतलब 10 दिन का काम कर, 10 दिन में काम करते हैं कितना 30, तो पर डे कितना काम किया आपने 10 से डिवाइड किया तो पर डे काम किया ए ने 3 और पर डे बी ने काम किया कितना 2, 15 से 30 को डिवाइड किया 2। क्या कहता है ए, यदि ए कार्य आरंभ करता है और दोनों एक के बाद एक दिन छोड़कर, मतलब एकांतर क्रम से या बारी बारी से वर्क करते हैं, मतलब पहले दिन आप, पहले दिन आप फर्स्ट डे, प्रथम दिन एक दिन आप किसको बुलाते हो, आप पहले दिन शुरुआत ए से करवा रहे हो, ए ने आरंभ करता है तो शुरुआत फर्स्ट डे, और फर्स्ट डे में वो कितना काम कर जाएगा, 3 काम करके वो चला जाएगा। उसके बाद नंबर आएगा किसका, बी का। अगले दिन कौन आएगा, बी आएगा, जो एक दिन में, एक दिन में कितना काम करेगा आपका, 2 काम करेगा। इसका मतलब समय हो गया आपको एक और एक दो दिन, इसका मतलब दो दिन में, दो दिन में जो वर्क हुआ वो कितना हुआ, 5। मैं यहां लिख रहा हूं 2 दिन और 2 दिन में वर्क कितना, 5 काम हुआ। आपको काम कितना करवाना था, 30 करवाना था, तो इस 5 का इसमें भाग दीजिए, अर्थात ऐसे 6 टुकड़े बनेंगे। भाग दिया 5 का 6, इसको 6 से गुणा कर दो, इसको 6 से गुणा कर दो, इसका मतलब 6 दूनी 12 दिन, और दोनों को 12 दिन लगेंगे और दोनों 12 दिन में 30 काम, 30 का मतलब पूरा काम कर देंगे। आपने कहा कि वैकल्पिक दिनों में काम करते हैं, काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, तो आपका आंसर आएगा कितने, 12 दिन, जो आपके ऑप्शन नंबर डी में है। इनको हम बोलते हैं बारी बारी से या एकांतर क्रम से। इसका मतलब फर्स्ट डे ए आएगा फिर बी आएगा, और ऐसे जोड़े जो है ना, ऐसे जोड़े वो कितने बनेंगे, 6 बनेंगे। मतलब पहले दिन ए फिर बी फिर ए फिर बी फिर ए फिर बी, इस तरीके से ये 6 जोड़े बनेंगे। तो इसके लिए सीधा सा काम है, आप दोनों दिनों को काउंट कर लो, एक और एक दो दिन, और दो दिन में कितना हुआ, 3 और 2 5, 5 काम हुआ, 2 दिन का समय 5 काम। जो ये काम आए ना, ये जो काम आए, इस काम का हम किसमें भाग देते हैं, कंप्लीट काम में भाग देते हैं, अर्थात दो दो के कितने जोड़े बनेंगे, बन, जोड़े बनने के बाद भी कुछ काम शेष रह जाता है या कंप्लीट काम हो जाता है।
पाँच से डिवाइड किया छह, इसको भी छह से गुणा किया, इसको भी छह से किया, इसका मतलब बारह दिन और छह पंजो तीस काम, इसका मतलब पूरा काम कितने दिन में हो जाएगा? आपका बारह दिन में पूरा हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। देखो एक पेपर कंप्लीट हो गया था, अब मैं दूसरे पेपर की वार्तालाप कर रहा हूं, क्योंकि आपके पेपर में पंद्रह क्वेश्चन मैथ के आने और पांच क्वेश्चन रीजनिंग के आने, पंद्रह क्वेश्चन साइंस के आने, पंद्रह क्वेश्चन जीके के आने हैं। देखिए आपने कहा सात लड़कों की औसत आयु बीस वर्ष है, इसका मतलब सात लड़के मतलब संख्या कितनी? सात, और उनका एवरेज कितना है? बीस, इसका मतलब ये उनकी क्या थी? संख्या थी। और आप बात कर रहे हो औसत की, तो उनका जो औसत था, उनका जो औसत था वो कितना था? बीस था। तो टोटल आयु क्या हो जाएगी? कुल की बात करेंगे तो ये हो जाएगी बीस, सात को बीस से गुणा करेंगे एक सौ चालीस वर्ष। पहले छह लड़कों की औसत आयु 19.5 है या 19 सही एक बटा दो है, इसका मतलब मैं कह रहा हूं छह लड़के और उन छह लड़कों की, पहले छह लड़कों की मतलब मैंने लास्ट का एक लड़का छोड़ दिया और इसको गुणा किया तो गुन्नी दूनी अड़तीस और एक उनचालीस, इसका मतलब उनचालीस बटे कौन दो, जब दो से डिवाइड किया तो ये हो गया कितना तीन, और इनको गुणा किया तो नौ ती सत्ताईस, असल लगी कितनी दो, तीन तिया नौ, नौ और दो कितने ग्यारह। अब जब आप इसमें घटाओगे तो यहां पर आपने घटाया, आपके पास देखो यहां प्रथम छह लड़के थे तो आपके पास अंतिम लड़का या सातवां लड़का, आपने बात की किसकी? सातवें लड़के की, मैं बात कर रहा हूं सातवें लड़के की जो आयु है वो क्या हो जाएगी, इसमें से घटा लीजिए, तीन बचा, इसको दो, यहां पर बचा कितना तेईस वर्ष, इसका मतलब आपके सातवें लड़के की आयु क्या है तेईस वर्ष है। देखिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। जहां भी आपको समझ में नहीं आए आप इसकी स्पीड कम करके या इसको वापस से देख के पूरा कर सकते हो। देखिए आपने बोला एक कार की गति 90 किलोमीटर प्रति घंटा है, उस गति को मीटर पर सेकंड में बदलिए। कल की क्लास में, उससे पीछे की क्लास में भी हमने ये प्रश्न किया था, जहां पर हमने किया था कि किलोमीटर प्रति घंटा की चाल को अगर आप छोटी चाल में बदलने चाहते हो, किसमें बदलना चाहते हो, छोटी चाल में बदलना चाहते हो, तो इसको किससे गुणा करते हैं, छोटा मतलब पांच से गुणा करते हैं, और इसको किससे डिवाइड करते हैं, अठारह से। ये किसमें कन्वर्ट हो जाती है, किसमें बदल जाती है, मीटर प्रति सेकंड में बदल जाती है। यदि आपके पास चाल मीटर प्रति सेकंड है, बड़ी में बदलना चाहते हो तो पांच और अठारह में बड़ा कौन है, अठारह, आप उसको अठारह से गुणा कीजिए और बटा कौन पांच, वो चाल किसमें बदल जाएगी, किलोमीटर प्रति घंटा में बदल जाएगी। ये दो बातें चाल को बदलने के लिए मैंने आपको बताई थी पिछले वीडियो में भी एक में। यहां देखिए 90 किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब इस 90 की चाल को मैं छोटी में बदलना चाहता हूं, इसका मतलब छोटा कौन है पांच, तो मैं इसको किससे गुणा करूंगा पांच से, और डिवाइड किससे करूंगा 18 से, 18 पंजियो नब्बे, पांच पांच से 25 मीटर पर सेकेंड आपकी स्पीड आ जाएगी, जो आपके विकल्प नंबर दो में है।
चलो नेक्स्ट अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपने कहा किसी वस्तु पर 10 प्रतिशत, 20 प्रतिशत और 40 प्रतिशत की छूट दी जाती है, उस वस्तु पर कुल कितनी छूट दी गई? अगर आप छूट दे रहे हो और छूट देकर आप वस्तु को क्या करते हो, बेचते हो। 10 परसेंट छूट का मतलब आपने बेचा कितने में, 90 परसेंट में। उसके बाद 20 परसेंट छोड़ा तो बेचा कितने में, 80 बटे सौ में। और उसके बाद 40 परसेंट छूट दी तो बेचा कितने में, 60 बटे कितने, सौ में। कहने का मतलब 10 छूट देना मतलब 90 में, 5 छूट देना मतलब पिचानवे में, 20 छूट देना मतलब 80 में आपने विक्रय किया। ये पहले का परसेंट नहीं हटाया मैंने, क्यों नहीं हटाया? क्योंकि जब भी आपको परसेंटेज में रिजल्ट चाहिए तो किसी एक मान का आप परसेंटेज मत हटाना, चाहे वो पहला हो, चाहे वो दूसरा हो, चाहे वो तीसरा हो। मैंने इसको कैंसिल किया, जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से ये जीरो कैंसिल, जीरो से ये जीरो कैंसिल, इन दोनों को गुणा किया तो नौ आठ बहत्तर, और जब बहत्तर को मैंने छह से गुणा किया तो छह दूनी बारह, एक बयालीस और एक तैयालीस दशमलव दस था तो भाग दिया तो पॉइंट एक, इतने परसेंट में आपने उसको बेचा, अर्थात आपने तैयालीस पॉइंट दो परसेंट में बेचा। तो इसका मतलब छूट जो थी वो आपकी कीमत एमआरपी तो सौ परसेंट होती है, आप बेच रहे हो तैयालीस पॉइंट दो में, इसका मतलब आपके दशमलव के आगे एक अंक है तो कुछ ऐसा जोड़िए कि वो दस बन जाए, और शायद मेरे हिसाब से ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आंसर ये आएगा पॉइंट आठ। जो ही पॉइंट आठ जोड़ा इस पॉइंट दो में आपने आठ पॉइंट आठ जोड़ा वो एक बन गया, तो तैंतालीस के कितने हो गए चौवालीस, और जब इसमें से चौवालीस निकालेंगे तो आएगा कितना छप्पन दशमलव आठ। आपका आंसर कौन सा होगा, डी ऑप्शन होगा। बिल्कुल देखिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपने बोला एक वर्त, आपने बोला एक वर्त की वार्तालाप करते हैं, किसकी वार्तालाप करते हैं, वर्त की बात करते हैं, एक वर्त की बात करते हैं, एक वर्त की बात करते हैं। तो देखिए वर्त की जब बात की तो वर्त, वर्त की बात की आपने तो वर्त का क्षेत्रफल। अब पहली बात आती है वर्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वर्त का क्षेत्रफल क्या होता है। अब देखिए वर्त का क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर बराबर कितना, छह सौ सोलह। आपको त्रिज्या चाहिए, त्रिज्या मतलब आर की वैल्यू बतानी है। अगर ये आपका, अगर ये आपका पाई नहीं होता तो पाई का मतलब 22 से और बटे सात पलटी मार के ऊपर। जब मैं 22 से डिवाइड कर रहा हूं तो ये हो जाएगा, 22 से डिवाइड करेंगे तो पहले मैं 11 से डिवाइड कर दूं, दो, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह छह के छियासठ, दो से डिवाइड किया तो कितना 28, आर स्क्वायर बराबर गुणा करेंगे आठ सातू छप्पन, पांच चौदह और पांच कितने उन्नीस, स्क्वायर हटाएंगे तो रूट आर बराबर आ जाएगा कितना चौदह। आपकी माप किसमें, मीटर में, तो चौदह मीटर आपका आंसर होगा। आप त्रिज्या पूछना चाहते हैं तो त्रिज्या कितनी होगी, चौदह मीटर होगी, ये आपका आंसर होगा। चलो नेक्स्ट अगले पर चलते हैं।
आपने बोला कि किसी संख्या में 20 परसेंट की वृद्धि, और कोई भी संख्या अपने आप में कितनी होती है? 100 परसेंट होती है। आप उसमें 20 परसेंट की वृद्धि करते हो तो वो संख्या बन जाती है 120 परसेंट। वृद्धि करने पर वह 300 बन जाती है। इसका मतलब 120 परसेंट जो है वो उसका मान कितना है? 300 है। वह संख्या क्या है? संख्या का मतलब आपको 100 परसेंट बताना है। उस 100 परसेंट की वैल्यू क्या होगी मुझे नहीं पता। अक्स, अब मैं इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं। परसेंट से परसेंट कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बच गए छह, बारह पंजे साठ, अक्स बराबर आ जाएगा पच्चीस को दस से गुणा करेंगे दो सौ पचास, जो आपके विकल्प नंबर ए में है, जो आपके विकल्प नंबर ए में है। चलो नेक्स्ट अगले पर चलते हैं। आपने कहा किन्हीं दो संख्याओं के योग का 70 परसेंट उनचास के बराबर है, उन संख्याओं का योग, उन संख्याओं का योग बताइए। तो मैंने इस योग को अक्स मान लिया। आपने कहा सर अक्स और अक्स का 70 परसेंट सत्तर परसेंट और कितना है? उनचास है। उस संख्या का योग और उसका योग कितना था? 100 परसेंट था। तो आप कहचाना चाहते हो अक्स का कितना 100 परसेंट कितना होगा, मुझे नहीं, मैंने अक्स लगा लिया। आपने कहा संख्या का सत, योग का, दो संख्याओं के योग का 70 परसेंट, संख्याओं का योग मैंने क्या मान लिया? अक्स मान लिया, उसका 70 परसेंट मतलब योग को 70 परसेंट कर दिया। और यहां योग खुद चाहते हो तो योग अपने आप में कितना होता है? 100 परसेंट होता है। तो मैंने कहा योग का 100 परसेंट, ये अक्स से अक्स कट गया, परसेंट से परसेंट कट गई, जीरो से जीरो कट गई, सात से डिवाइड किया तो सात, और जब सात को दस से गुणा किया तो कितना आ गया? सत्तर। उन संख्याओं का योग कितना होगा? सत्तर होगा, जो आपके ऑप्शन नंबर दो में है। बिल्कुल देखिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। देखिए आपने कहा कि पंद्रह व्यक्ति एक काम को बीस दिनों में करते हैं, ये बन गया किसके अकॉर्डिंग? एमडीएच के अकॉर्डिंग। एमडीएच बटे कौन? डब्ल्यू बराबर कौन? एमडीएच बटे कौन? डब्ल्यू। मेंबर दिन घंटे बटे कौन? काम। आपने कहा पंद्रह व्यक्ति, इसका मतलब मेंबर कितने? पंद्रह मेंबर किसी काम को कितने दिन में करते हैं? बीस दिन में करते हैं। तो बीस व्यक्ति, तो बीस व्यक्ति मतलब ये वाला वर्क बीस मेंबर करें तो कितने दिनों में उसको करेंगे मुझे नहीं पता, तो मैंने दिन लगा दिया। बीस से बीस कैंसिल, बचा कितना? पंद्रह। आंसर आ जाएगा कितने दिन में पूरा कर देंगे? पंद्रह दिन में पूरा कर देंगे, जो आपके ऑप्शन नंबर तीन में है। देखिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। एन प्राकृत संख्याओं के योगफल का फॉर्मूला बताइए। तो एन प्राकृत संख्याओं के, एन प्राकृत संख्याओं के का योगफल पूछे तो उसका फॉर्मूला होता है एन इंटू एन प्लस एक बटे कौन दो, ये इसका फॉर्मूला होता है जो आपके ऑप्शन नंबर एक में है। बिल्कुल आपका formula n into n plus एक बटे दो, ये प्राकृत संख्याओं के एन प्राकृत संख्याओं के का योगफल होता है प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का। चलो अगले पर चलते हैं।
आपने बोला अगले प्रश्न में कि एक समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज क्या होता है? देखो त्रिभुज कोणों के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। एक नाम हम लिखते हैं न्यून कोण, न्यून कोण त्रिभुज, एक नाम लिखते हैं हम समकोण त्रिभुज, और एक नाम हम लिखते हैं अधिकोण त्रिभुज, अधिकोण त्रिभुज। अब बात आती है जिसके तीनों कोण न्यून कोण हो, न्यून कोण त्रिभुज होता है, अर्थात तीनों ही कोण न्यून कोण होने चाहिए। और जब बात समकोण की करें तो समकोण में एक कोण 90 डिग्री का और दो कोण न्यून कोण, और अधिकोण त्रिभुज की बात करें तो एक कोण अधिकोण और बाकी बचे दो न्यून कोण, अर्थात किसी भी त्रिभुज का निर्माण करते हैं तो उसमें कम से कम दो न्यून कोण होते हैं। यदि तीसरा कोण भी न्यून कोण है तो वो न्यून कोण त्रिभुज हो जाएगा, और यदि तीसरा कोण समकोण है तो वो समकोण हो जाएगा, और यदि तीसरा कोण अधिकोण है तो वो त्रिभुज कैसा हो जाएगा, अधिकोण त्रिभुज हो जाएगा। समकोण त्रिभुज में एक कोण नब्बे डिग्री का हो गया, एक कोण आप बता रहे हो, एक कोण आप बता रहे हो 35 डिग्री का हो गया, और तीसरे कोण का आपको पता नहीं तो आपने अक्ष मान लिया, और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 होता है। जब मैंने 90 घटाया, जब मैंने 90 घटाया तो 90 बचा, 90 घटाया तो 90 बचा, और जब 35 घटाया, जब 35 घटाया तो आपके अक्ष का मान आ गया 35, 30 घटाए 60 और 5 और घटा दिए तो कितने, 55। आपका आंसर कौन होगा, 55 डिग्री। तीसरा कोण कितने डिग्री का होगा, 55। क्यों? क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। 114 किग्रा चावल एक थैली में आता है, एक थैली में अगर आप डालोगे तो 114 किलो आता है। आपको कितना, एक हजार छो-, एक हजार छब्बीस किलोग्राम चावल को कितने थैलियों में आवश्यकता होगी, कितनी थैलियों की आवश्यकता होगी? इसका मतलब एक थैली, एक थैली और एक थैली में कितना, 114 केजी। आपको चाहिए कितना, 1026 केजी को पैक करना था। कितनी थैलियां चाहिए मुझे नहीं पता, मैंने लिखा अक्से थैली। 114 से डिवाइड करना है, मुझे 114 का पाड़ा नहीं आता, आप कैंसिल कीजिए इसको 2 से, 5 और 7 57। जब मैंने इसको 2 से डिवाइड किया, 2 से डिवाइड किया तो 5 और 1 और कौन है, 3। मैंने इसको 3 से डिवाइड किया तो गुनी थी सत्तावन, 3 से डिवाइड किया तो सात एक, एक सात एक, एक सौ इकहत्तर, गुन्नी एकम गुन्नी और गुन्नी नीमा एक सौ इकहत्तर। जब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो आपके पास अक्ष का मान आया, अक्ष को आपने 1 से गुणा किया अक्ष और 1 को 9 से किया तो कितनी, 9 थैलियों की आपको क्या होगी, 9 थैलियों की आपको क्या होगी, आवश्यकता होगी। कितनी थैलियों की, 9 थैलियों की। कितनी थैलियों की आवश्यकता होगी, 9, जो आपके ऑप्शन नंबर डी में है, जो आपके ऑप्शन नंबर डी में है। चलिए अगले प्रश्न पे।
आपने बोला किन्हीं दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, प्रत्येक में पाँच जोड़ने की बात कर रहे हैं। इसका मतलब ये अनुपात था, मैं इनकी संख्या बना लेता हूँ, तीन एक्स, दूसरी संख्या कौन है, चार एक्स। पहली संख्या को ए मान लिया, दूसरी को बी मान लिया। पहली में आपने पाँच जोड़ा, दूसरी में भी आपने पाँच जोड़ा, यह अनुपात बदलकर कितना हो गया, चार अनुपात पाँच हो गया। आप इनको क्या कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए। चार चार सोलह एक्स प्लस पांच चौके बीस बराबर पांच तीये पंद्रह एक्स और प्लस पांच पांच पच्चीस। आप इसका ट्रांसफर कीजिए माइनस के पंद्रह एक्स, आप इसका ट्रांसफर कीजिए माइनस के बीस। आपने यहां घटाया कितना एक्स और यहां पर घटाया तो कितना पांच, एक्स का मान कितना पांच। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आपकी जो पहली संख्या है, आपकी जो पहली संख्या तीन एक्स थी, तो आप क्या चाहते हो वे संख्याएँ बताइए। तो पहली संख्या आपकी ए हो जाएगी तीन गुणा पांच मतलब पंद्रह, और दूसरी संख्या हो जाएगी चार एक्स मतलब चार गुणा पांच, बी हो जाएगी पांच चौके बीस। आपके कौन से ऑप्शन में, तीन नंबर ऑप्शन में है, तो आपका आंसर कौन हो जाएगा, सी हो जाएगा। एक तरीका ये था, एक तरीका और भी था। अगर आप प्रत्येक संख्या में, अगर आप प्रत्येक संख्या में समान संख्या जोड़ रहे हो तो मैं इसका एक सीधा सा तरीका बताता हूं। देखिए गौर करना, आप आप गौर करना मेरी छोटी सी बात का, मैं ज्यादा कुछ नहीं ले रहा हूं। अगर आप प्रत्येक में समान संख्या जोड़ रहे हो तो पहले रेशियो मान था तीन अनुपात चार, दोबारा रेशियो मान हो गया चार अनुपात पांच। अगर आप समान संख्या जोड़ रहे हो तो कुछ नहीं करना, इनके बीच का, इनके बीच का गैप चेक कर लो। इनके बीच का गैप अगर समान है, एक एक है तो बहुत अच्छी बात, अगर एक नहीं है तो नीचे वाले अंतर से ऊपर वाले को गुणा करते हैं, ऊपर वाले के अंतर से नीचे वाले को गुणा करते हैं। यहां पर कितनी यूनिट बढ़ी, तीन वाला कितने का हो गया, वो तीन वाला चार का हो गया, चार वाला पांच का, एक यूनिट बढ़ी, एक यूनिट बढ़ी, और आप हकीकत में कितना जोड़ रहे हो पांच, इसका मतलब एक यूनिट कितने की है पांच की, तो ये संख्या बन जाएगी पांच तीये पंद्रह और ये संख्या बन जाएगी पांच चौके बीस, क्योंकि पहली संख्या के पास तीन यूनिट है और एक यूनिट कितने की है पांच की, तो चार यूनिट कितने की हो जाएंगी पांच चौके बीस की, तीन यूनिट हो जाएंगी पांच तीये पंद्रह की, जो आपके ऑप्शन नंबर है सी में था। चलो आगे चर्चा करते हैं इन प्रश्नों की। अगला प्रश्न था आपके पास, आपने कहा सोलह हजार रुपए में एक टेलीविजन खरीदता है, टेलीविजन का मूल्य पांच प्रतिशत प्रतिवर्ष कम हो जाता है, ह्रास हो जाता है, कमी हो जाती है, अवमूल्यन हो जाता है, घट जाता है। इसका मतलब हुआ तीन वर्ष बाद आप आगे की बात कर रहे हो, तीन वर्ष बाद आगे की बात कर रहे हो, आगे की बात कर रहे हो, इसका मतलब अंतिम मान पूछ रहे हो। शुरुआत हुई सोलह हजार से, पांच परसेंट क्या हो गया? कम हो गया। तो इस अब कीमत बन गई कितनी? पिचानवे परसेंट पहले साल। आपको कितने साल का चाहिए? तीन साल का चाहिए। इसका मतलब अगली बार भी पिचानवे बटे कौन है? सौ। और उससे अगली बार भी कितना? पिचानवे बटे कितना? सौ। अब जितना आप इजी वे में काट सकते हो उतना इजी वे में काटिए। मैंने दो जीरो से दो जीरो कर, कैंसिल कर दी, जीरो से एक जीरो कैंसिल कर दी। मैंने पांच से डिवाइड किया उन्नीस, पांच से डिवाइड किया कितना? दो। मैंने पांच से डिवाइड किया कितना? उन्नीस। मैंने पांच से डिवाइड किया कितना? बीस। पांच से डिवाइड किया कितना? उन्नीस। पांच से डिवाइड किया कितना? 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 चार। चार दूनी आठ का भाग दिया कितनी बार गया? दो बार। उन्नीस को उन्नीस से किया कितना? गुन्नी गुन्नी तीन सौ और इकसठ। तीन सौ इकसठ को किससे गुणा करना था? उन्नीस से गुणा करना था। और जो बचे उसको किससे गुणा करना था? दो से। मैं गुणा कर रहा हूं गुन्नी एकम में उन्नीस, असल लगी एक, गुन्नी छह एक सौ चौदह और एक एक सौ पंद्रह, असल लगी कितनी? ग्यारह, गुनी तीस सत्तावन, और जब सत्तावन में ग्यारह जोड़े तो कितने हो गए? अड़सठ। डबल करना था तो नौ दूनी अठारह, शायद किसी दो विकल्प में इकाई का अंक आठ नहीं था। मैं अगले की बात कर रहा हूं, नौ दूनी अठारह, असल लगी एक, दस और एक ग्यारह, अगला अंक यहां पर दो था और यहां पर कौन था? एक था। आपका आंसर कौन हो जाएगा? डी ऑप्शन। गुणा करते हैं, नौ दूनी अठारह, एक असल लगी, पांच दूनी दस और एक ग्यारह, यहां पर हो गया आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, छह दूनी बारह और एक तेरह, तेरह हजार सात सौ अठारह जो आपके ऑप्शन नंबर है डी में है। चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक कमरे की लंबाई सात मीटर और चौड़ाई चार मीटर है। आपको कमरे के फर्श पर टाइल लगवाने का क्या खर्च आएगा? टाइल लगवाने का क्या खर्च आएगा? यदि टाइल लगवाने की लागत है इक्कीस दशमलव पचास रुपए प्रति रुपए प्रति वर्ग मीटर है, ये आया नहीं, स्क्वायर नहीं लिखा गया, आपका स्क्वायर है, हाँ इक्कीस दशमलव पचास रुपए प्रति मीटर स्क्वायर है। अब ध्यान देने वाली बात थी, बोले सर मीटर स्क्वायर क्यों? देखो जब आप फर्श पर लगा रहे हो और फर्श पर जब टाइल लगाई जाती है तो फर्श इस रूप में होता है, सात बाई कितना? चार, ये इसकी चौड़ाई थी, ये इसकी लंबाई थी, इसमें आप टाइल लगा रहे हो, इसमें आप टाइल लगा रहे हो, जो भी आपकी टाइल है वो आप इसके अंदर लगा रहे हो। तो कहने का मतलब जो टाइल लगाओगे उस टाइल का खर्चा, तो टाइल हमेशा फर्श पर लगाई जाती है, टाइल हमेशा फर्श पर लगाई जाती है। आप फर्श की बात करो और फर्श होता है उसकी लंबाई गुणा चौड़ाई, तो फर्श का क्षेत्रफल, फर्श का क्षेत्रफल आप बात करोगे, फर्श का क्षेत्रफल जो भी आएगा उस क्षेत्रफल को आप लागत से गुणा कर दोगे। किससे गुणा कर देंगे? लागत से गुणा कर देंगे। लागत से गुणा कर देंगे तो हमारे पास कौन आ जाएगा? खर्चा आ जाएगा। लागत से गुणा कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? खर्चा आ जाएगा। फर्श का क्षेत्रफल जो था वो था लंबाई गुणा चौड़ाई, लंबाई गुणा कौन? चौड़ाई, और जो लागत थी वो थी इक्कीस दशमलव पांच, आप खुद कह रहे हो इक्कीस दशमलव पांच रुपए, पांच रुपए प्रति मीटर स्क्वायर थी। अब देखिए लंबाई कितनी? सात गुणा कितनी? चार, और गुणा कौन? इक्कीस पॉइंट कौन? पांच। अब देखिए ध्यान देने वाली बात, इनको गुणा करता हूं मैं सबसे पहले। इक्कीस चार चौरासी होते हैं, इक्कीस चार चौरासी होते हैं, पॉइंट पांच को चार से गुणा करते हैं, पांचों को बीस दो होते हैं, इक्कीस चार चौरासी, चौरासी और चौरासी में दो जोड़ेंगे तो इन दोनों का गुणा कितना हो गया? छियासी। अब आपको सात को किससे गुणा करना था? छियासी से, तो ये हो जाएगा सात छह के बयालीस, असल लगी कितनी? चार, सातों आठों छप्पन, छप्पन और चार कितना? साठ। कितने रुपए का खर्चा आएगा? छह सौ दो रुपए का खर्चा आएगा, जो आपके ऑप्शन नंबर है बी में है। ये आपका आंसर होगा। चलो अगले पर चलते हैं। देखिए चार छात्रों की लंबाई क्रम से 140, 136, 142, 140 सेमी है, उनकी औसत लंबाई बताइए, औसत लंबाई बताइए। अब देखो 140, पहला बंदा 140 का, दूसरा 136 का, फिर 142 का और उसके बाद 140 का, चारों का योग, क्योंकि औसत बराबर होता है राशियों का योग बटे राशियों की संख्या बटे कितनी संख्या है? चार। इन सबको जोड़ना था आपको जब औसत निकालना था तो क्या निकालना था? औसत निकालना था। मैं जोड़ता हूं, यहां पर आपने जीरो छह और दो आठ, आठ, और देखो एक चीज बता दूं, जब आप आठ बटा कौन है? चार है, तो इसका मतलब आपका आगे करते हैं, ये चार तीन सात, सात और चार ग्यारह, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह असल लगी एक, एक और एक असल वाली दो, तीन चार और पांच, और बटे कौन है? चार। दो से डिवाइड किया दो, दो से डिवाइड किया तो दो दूनी चार, सात दूनी चौदह और नौ। जब आपने इसका आधा किया तो तेरह, इसका आधा किया तो नौ और पॉइंट कौन पांच, आपका ये एवरेज रहेगा। तो जो आपका आंसर है वो क्या होगा? बी ऑप्शन होगा, ये आपका आंसर होगा। चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपने बोला पांच सौ तैंतालीस का, पांच सौ तिरासी का तैंतालीस परसेंट माइनस चार सौ एक का तेईस परसेंट, तो ये हो जाएगा पांच सौ तिरासी गुणा तैंतालीस बटे कौन सौ माइनस कौन चार सौ एक गुणा तेईस बटे कौन सौ। ध्यान देने वाली बात थी, इन दोनों को गुणा करते हैं, हम इन दोनों को गुणा करते हैं तो ये आपके पास तीन तिया नौ होता और ये तीन एकम तीन होता। नौ में से मैं तीन निकालता तो इकाई का अंक नौ में से तीन निकालता तो आपकी बटा सौ लगाता, तो आपका आंसर देखो ये दो विकल्प नहीं हो सकते, इन दो में से एक विकल्प चूज करना था। अब मैं देखो इसमें चूज करता हूं। आप सबसे पहले आप पांच आठ तीन को गुणा करते हैं तैंतालीस से, तीन तिया कितना नौ, तीन तिया कितना नौ और चौबीस असल लगी दो, पंद्रह दो कितने सत्रह, गुणा करते चार से तो चार तीन बारह, एक बत्तीस और एक तैतीस, बीस और तीन, बीस और तीन कितने तेईस, यहां पर घटाए तो बच गए कितने, जोड़े तो कितने हो गए ये हो गया नौ, ये हो गए छह, ये हो गया आपका ज़ीरो और ये हो गया आपके पास चार और एक पाँच और ये दो। आपका आता दो पाँच ज़ीरो पॉइंट छह नौ माइनस इनको गुणा करते, इनको गुणा करते चार सौ एक को तेईस से तो ये हो जाता तीन ज़ीरो बारह गुणा दो ज़ीरो आठ जोड़ते तो ये हो जाता तेईस और ये हो जाता दो और ये हो जाता नौ, आपका होता बानवे दशमलव तेईस। जब आप इसमें से बानवे दशमलव तेईस निकालते तो बचता आपके पास छह, बचता आपके पास चार और बचता आपके पास कितना आठ, बचता आपके पास कितना पंद्रह। आपका एक सौ अट्ठावन पॉइंट छियालीस होता, एक सौ अट्ठावन पॉइंट छियालीस जो आपके ऑप्शन नंबर है सी में है। देखिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपने कहा एक बटा चार प्लस एक बटा चार, एक बटा चार प्लस एक बटा चार प्लस एक प्लस एक बटा दो प्लस एक बटा दो प्लस कौन है दो का मान क्या होगा? तो देखो सीधी सीधी बात है, अगर मैं एक बटा चार एक बटा चार को जोड़ता हूं तो कितना बन जाता है एक बटा दो, एक बटा दो एक बटा दो को जोड़ता हूं कितना बन जाता है एक, दो और एक तीन और एक चार, और चार सही चार सही एक बटे दो, जिसका मान होता है चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो, जो आपके ऑप्शन नंबर है बी में है। अगर आप ऐसे नहीं करते तो फिर आपको एक तरीका करना पड़ता, फिर आपको एक तरीका करना पड़ता, और वो क्या करना पड़ता, आप इन सब का लघुत्तम लेते, एक बटा चार प्लस एक बटा चार प्लस एक बटा एक प्लस एक बटा दो प्लस एक बटा दो और प्लस कौन दो बटे एक, इन सबका लघुत्तम कौन आता, चार आता। चार से डिवाइड करते तो एक प्लस एक प्लस एक से डिवाइड करते चार एकम चार प्लस दो से डिवाइड करते दो दो प्लस दो से डिवाइड करते दो दो एकम दो और प्लस चार दूनी कितने आठ, जोड़ते आठ और दो दस, दस दो बारह, बारह और चार सोलह, सत्रह और एक अठारह, अठारह बटे कौन है चार, जब दो से डिवाइड करते नौ, दो से डिवाइड करते दो, आंसर आता कितना नौ बटे दो। ये आपका इस तरीके से था। ये आपके टोटल तीस प्रश्न थे दो पेपरों के, पंद्रह पहले पेपर के, पंद्रह दूसरे पेपर के। देखिए आप सभी को रंगों के त्योहार होली की बहुत सारी शुभकामनाएँ। ये त्योहार आपके जीवन में रंग भर दे, रंगीन बना दे आपकी जिंदगी को। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपको एक बार पुनः होली की हार्दिक शुभकामनाएं। आपकी ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लास से सात और आठ तारीख को ऑफ़ रहेगी। आपकी अगली क्लास नौ तारीख के इसी समय आठ बजे ऑनलाइन होगी और ऑफलाइन का जो समय वो ऑफलाइन का ही रहेगा। मिलते हैं नौ तारीख को एक नई क्लास के साथ, कुछ नए प्रश्नों के साथ। एक बार पुनः आपको, आपके परिवार वालों को, आपके साथ आपके मित्रों को, आपके सभी रिश्तेदारों को होली की बहुत सारी शुभकामनाएँ। ये रंगों का त्योहार आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां लेकर आए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धारिका परिवार आपके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं करता है। जय हिंद, जय भारत।